विल्कम बैक टू माई चैनल आज मैं आप लोग के साथ सेयर करने जा रहे हूं फ्रूट राइता तो फ्रूट राइता हम कैसे बनाएंगी वो चली मैं आप लोग के साथ सेयर करूंगी यह जो की बहुत ही healthy और बहुत ही tasty होता है तो चलिए दिखाते हैं कि fruit राता हम कैसे बनाएंगे आप लोग के साथ share करते हैं तो वीडियो देखने के पहले अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना कियों तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए गा और जो लोग सब्सक्राइब किया हो लाइक जरूर कर लिजिए क्योंकि आप लोग की एक लाइक मेरे लिए बहुत जादा मायने रखता है तो प्राइब भी एक लिया है एक सेब लिया है और एक अनाल लिया है इससे इन सब को छील लेंगे और यह पर मैंने एक तुली दही ली है दो बड़ी चम्मट चीनी लिया है चीनी की जगए आप चाहे तो चीनी का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं सुगर पाउडर बहुत तो चलिए अब शुरू करते हैं से बनाना सबसे पहरे इस फल को मैं काट लेती हूं छील करके इसे काट लूँगी तिरे देखिए मैंने फल को छील के काट लिया है आप छोड़े टुकड़े करके रख लिये हैं मैंने बहुत छोटे क्यूब्स वाले टुक्ले बनाये हैं क्योंकि बहुत बड़े वाले टुक्ले अच्छे ने लगते तो मैंने छोटे चोटे टुक्ले बनाये हैं तो यहां पर मैंने दही को निकाल लिया है बाउल में और यहां पर मैं चीनी भी डाल देती हैं साथ में क्य कि देखिए बहुत ही बढ़िया से इसमें मेरे पानी नहीं एट किया है क्योंकि मुझे दही खाली दही का ही रायता अच्छा लगता है तो मैं आप लोग के साथ बीसी तरह सेव कर रही हूं तो यहां पर मैं सेव डाल दीन हूं और केले डाल दीन चुछ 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 क्यों प्रूट जैसे कि आपको जो पसंद आय उप ले ज़िए जो अपके पास हो उससे बना लेजी को यह नहीं कि हमार पास ही नहीं थो कैसे बना जो प्रूल है भुष हमें डालके यह फुट राइता बना लेजिए तो यहां पर मैं नहीं लिया है काला नंग जो मैं अर तो अगर आप लोग को मेरे वीडियो में कोई आवाज जाए तो एरोप्लेन जा रही उपर से इसकी आवाज जा रही है तो यहां पर मिने चाट मसाला डाल दिया है तो यह सबको अच्छा से मिक्स कर देंगे बहुत ही हेली होता है आप अगर खा लेंगे तो सच में कह रहे हैं कि आपको लगेगा थोड़े जिरतों मतलब खाने के लिए नाहीं सही है और इसे आप ब्रत में भीखा सकते हैं ब्रत में जैसे की चाट मसाला और नमक इसकीप कर अगर नौरात्री है तो आप सेंधा नमक कर सकते हैं बकी बुरतों में तो नमक साथ नहीं काते हैं तो इसमें नमक ना डालिये हैं तो अगर आप लोग को मेरा फ्रूट रहता पसंद आया हो तो प्लेज मेरे वीडियो को लाइक जरूर किजिएगा जो लोग सब्स्क्राइ आप कियों लाइक कर देंगे तो यहां पर मैंने लिया है अनार-अनार को उपर से गार्निश कर देती हूं तक यह देखने में बहुत अच्छा लगता है तो कोई चीज उपर से सजा के लिए तो खानी का ना भी मन रहे तो आदमी खा लेता है तो इसलिए मैंने इस तरह से है तो यह देखिए आप लोग इसी तरह से बना करें जूए खाईएगा बहुत ही चेश्टी हुगा सकने तो यह देखिए लुक कितना अच्छा रहा इसका देखने में बहुत अच्छा लग रहा है खाने में उतना ही यमी है तो प्लीज इसे जरूर आप लोग बनाईएगा और अगर आप लोग को मेरा ये राता जो है पसंद आए तो मेरे कमेंट बोक्स में कमेंट भी किजिएगा और ना पसंद आए तब भी किजिएगा कि कैसा बना है तो आप लोग के कहने से मेरे उस्सा बढ़ती है और मेरे जो फ्रेंड है जो कमेंट देते हैं इसे में बहुत ज़्यदा मेरा मनोबल बढ़ता है तो जो है अगर आपको मेरा वीडियो पसंदा है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक से हैं सब्सक्राइब करें